माईक सरकार की तरह टेरा हो रहा है ठीक है सिधा कर दिया जाएगा मेरी आवाद जहां तक पहुँच रही है नागपुर के इस महान भूमी दिक्षा भूमी के आप तमाम आदर्निया बुजर्गों का हमारी माताओं बहनों का नौजवान साथियों का इस शहर के एक-एक वाशिंदे का चाहें वो दुकानदारी करते हों खेती करते हों बिजनेस करते हों नौकरी करते हों मेहनत मजदूरी करते हों अपने खून पसीने की कमाई से अपने परिवार का भरन पोशन करने वाले आप तमाम आवाम का करांतिकारिय अविन्हंदन करता हूँ आपको जैभीम कहता हूँ बगल से एक साथी कह रहे थे कनहिया जी नारा लगा दिजिये मुझे बहुत थोड़ी सी मराठी आती है मला मराठी एतनाई पर मुझे दो-तिन स्लोगन जरूर आता है डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेद करांचा चत्रपती सिवाजी महराजांचा करांति जोती जोतिवा फूलेंचा बस इतनी मराठी आती है साथियों हाँ आप अपना जोस थोड़ा 20 तारिक तक बचा गे रखिये सबसे पहले तो सच मुच मैं ये कहने के लिए नहीं कह रहा हूँ जब भी मैं नागपूर आता हूँ मेरे लिए ये बहुत ही आनंद की बात है बहुत सुख़द अनुभूती है क्योंकि मेरे मन में जो नागपूर का छाप है जो असमिर्थी है नागपूर का है तो मैं उनकी बात को काट करके कहता हूँ कि RSS का मुख्याले नहीं नागपूर में दरसल दिख्चा भूमी है नागपूर संग भूमी नहीं दिख्चा भूमी है और ये कितनी खुस नसीवी की बात है कि आप सब लोग उस constituency के मतदाता है जिस constituency में अब मैं इसको पकड़ के रखता हूँ ठीक है इसको अब ना हम पकड़ के रखेंगे नहीं तो पता चला जैसे सिवसेना तूट करके भाजबा में चली गई रास्तवादी तूट करके भाजबा में चली गई इसको पकड़ के रखा जाएगा सच्मुच ये बहुत खुस नसीवी की बात है कि आप लोग उस constituency के वोटर है उस constituency के मतदाता है जिस constituency में दिख्षा भूमी है ये अपने आप में बरी खुस नसीवी की बात है और हमसे पहले तमाम स्पीकर ने सबने संबिधान को बचाने पे जोड़ दिया याद किया सबने इस देश में जो उँच नीच और भेद भाव वाली बिवस्था है उसके खिलाफ समता मूलक समाज की वकालत की तो वो समता मूलक सिध्यान्त हमारे देश के जिस गरंथ में है वो गरंथ हमारा संबिधान है और उस संबिधान के रचेता डॉक्टर बावा साब भीमुराव अंबेदकर की यह भूमी है तो यह आपके लिए सबसे गर्व की बात है यह आपके लिए सबसे आनंद की बात है यह गर्व की बात है इसका मतलब यह है कि यह जिम्मेवारी की भी बात है और मैं आपको धन्यवाद कहना चाहता हूँ तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि चार सो का नारा लगा करके जब खुलम खुला भाजपा के नेता ये कहने लगे कि हम संभिधान बदलेंगे जब भाजपा के नेता खुलम खुला जंतर मंतर पर देश की राजधानी दिल्ली में संभिधान की कौपियां जलाने लगे तब बिदर्व के लोगों ने वो बिदर्व की मिटी जहाँ पे संत महात्मा पैदा हुए वो विदर्व की मिट्टी बर्धा में जहां महात्मा गांधी की कर्म भूमी है जहां पर आस्रम है सेवा ग्राम है जहां पर वो विदर्व की मिट्टी जहां राष्ट संत तुकरेजी महराज पैदा हुए हैं वो विदर्व की मिट्टी जहां से एक से एक आंदोलनकारी और क्रांतिकारी पैदा हुए हैं उस विदर्व की मिट्टी के लोगों ने 400 के उस गुबारे को पंक्चर करने का काम किया है और संबिधान के पक्ष में संबिधान को बचाने के लिए एक सांदार मेंडेट विदर्व के लोगों ने दिया है यह जिम्मेवारी अभी समाप्त नहीं हो जाती है इस जिम्मेवारी को हम लोगों को यह समझना परेगा कि यह जिम्मेवारी अभी समाप्त नहीं हुई है इस जिम्मेवारी को हम लोगों को अंतिम मुकाम तक पहुँचाना है और वो मुकाम क्या है वो मुकाम ये है साथियों की कोई बात नहीं है कोई नहीं तो चुनाव आयो उसे ले लेंगे वो भी रिकॉर्ड गर दी है पका क्या पता आजकल जो है आजकल सियासत में चीज़ें गिरती रहती है मैं ये कह रहा था कि वो जो जिम्मेवारी है वो अभी पचास प्रतिसद ही पूरा हुआ है पचास प्रतिसद उस जिम्मेवारी को और पूरा करने की जरूरत है और जरूरत इसलिए है कि पूरा देश महरास्ट की तरफ देख रहा है पूरा देश उम्मीद भरी नजरों से महरास्ट की तरफ देख रहा है कि महरास्ट के लोग आने वाली 20 तारीख को क्या फैसला लेते हैं क्या महरास्ट के लोग महरास्ट के मतदाताओं के साथ जो गदारी की गई उनके चुने हुए आमदार को खरीदा गया चुनी हुई सरकार को पल्टी गई रात को आधी रात को 12 बजे रात को बैट करके महरास्त में सरकार बनाने की मीटिंग की गई जिस मीटिंग में आदानी स्वेंग मौजूद थे यह जो महरास्त के साथ छल कट कपट हुआ है महरास्ट के साथ जो यह धोखा धरी हुई है महरास्ट के लोगों के साथ जो उनके नुमाइंदे हैं जो उनके पतिनिधी हैं उन्होंने जो गद्दारी की है क्या महरास्ट के लोग उस गद्दारी का हिसाब लेंगे की नहीं लेंगे यह देश की जनता आपकी तरफ देख रही है और इसका फैसला आपको 20 तारिक को करना है और मेरा यह मानना है कि इस देश में जब जब अन्धकार फैलता है इस देश में जब जब अन्याई फैलता है इस देश में जब जब नफरत फैलता है तो इस देश को इस राश्र को महराश्र के लोगों ने रोस्नी दिखाने का काम किया है रास्ता दिखाने का काम किया है और आप यह बात बखू भी जानते हैं कि आज हमारे साथ हमारे देश में हो क्या रहा है आप लोगों ने एक न्यूज सुना होगा गुजरात में एक नकली जज ध्यान से सुनियेगा गुजरात में ये हो सकता है गुजरात में एक नकली जज एक नकली कोट लगा करके फैसले सुना रहा था गुजरात में एक आदमी नकली टोल पलाजा लगा करके नकली टोल टेक्स वसूल रहा था गुजरात का एक आदमी PMO का अधिकारी बन करके यहाँ पर सिपाही लोग खरे हुए हैं दरोगा जी खरे हैं अगली वार कोई कहे कि हम PMO का अधिकारी उसका आईकार जरूर चेक तीजिएगा क्योंकि आजकल बहुत सारे नकली PMO के अधिकारी घूम रहे हैं PMO का नकली अधिकारी बन करके पूरा देश में बाडी गार्ड ले करके घूम लिया गुजरात के अंदर नकली E.D. का अपसर बन करके असली E.D. का रेड मार करके लोगों से घूस बसूल रहा था यह सब हमारे परोसी राज में हो रहा था और मेरा यह मानना है कि यह जो परोसी राज में हो रहा था उसका असर महरास्ट में भी दिखना शुरू हुआ है उसका असर ऐसे महरास्ट में दिखना शुरू हुआ है और यह सवाल मैं आप लोगों से भी पूछ रहा हूँ कि अगर बीजेपी को डिप्टी सीएम ही बनना था अगर फड़नवी साहब को चीफ मिनिस्टर नहीं बनना था डिप्टी सीएम ही बनना था तो उद्धव ठाकडे जी के सरकार में डिप्टी सीएम बनने में क्या दिक्कत थी मेरी बास समझ रहे हैं अगर चीफ मिनिस्टर सिवसेना को ही देना था चीफ मिनिस्टर बीजेपी को नहीं लेनी थी तो फिर सिवसेना तोरा क्यूँ बाला साथ ठाकने की पार्टी तोरी क्यूँ अगर एंसीपी बीजेपी के नजर में एक भ्रस्टाचारी पार्टी है तो उसी एंसीपी को तोर करके अपनी सरकार में सामिल क्यूं कड़ाया और अजीद पवार साहब और फटनविस जी दोनों को सिंदे जी के नीचे उप मुखमंत्री बनाया ऐसा क्यूं किया गया है ऐसा इसलिए किया गया है कि सिंदे जी मुखमंत्री नहीं है सिंदे जी एक बैमान गुजराती ब्यापारी के चोकिदार हैं और चीफ मिनिस्टर बनने से ज़्यादा भाजपा की नजर एक कठपुतली चीफ मिनिस्टर बना करके महरास्ट के संसाधनों पर उसकी गिद्ध नजर है वो फट नभीस जी को मुखमंत्री बनाने से ज़्यादा धारावी अदानी जी को देने में इंट्रेस्टेड है बीजेपी अपना मुखमंत्री बनाने से ज़्यादा उसकी नजर नासिक पर है पूने पर है नागपुड पर है नभी मुंबई पर है चाहे महारास् वारा हो या विदर्वा हो वो यहां की संपत्ति लूट करके अपने दोस्त के तिज़ूरी को भरना चाहता है इसलिए पहला सवाल तो ये है कि ये इस बार 20 तारीक को जवाब चुनाव देने के लिए जाए आप वोट देने के लिए जाए तो आपको गदारों से हिसाब करना है दूसरी चुनोती वो है कि वो यहां के संसाधन लूट करके अपने दोस्त के खजाने में पहुचाना चाहते हैं तो आपको अपना भविस अपने बच्चों का भविस और अपने आने वाली पीड़ी के सपनों को बचाना है यहाँ जिम्मेवारी आपको लेना पड़ेगा हमको पता चला कि जिफ्टी सियम साहब यहीं से चुनाव लर रहे हैं हे दिख्चा भूमी के मतदाताओं आपके सामने जबरदस्त मौका है जैसे अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी का एक साधारन कार करता एक बड़ बोले मंत्री को धूल चटा दिया आज आपके सामने मौका है कि एक ऐसा कार करता जो सिर्फ चुनाव में नहीं आपके सुख दुख में आपके पड़िवार की हसी खुसी में आपके पड़िवार के गम में चाहे आपका हॉस्पिटल की समस्या हो चाहे आपकी पढ़ाई लिखाई की समस्या हो दिन रात आपके बीच खरा रहने बाला कॉंग्रेस पार्टी का एक जिम्मेदार जमीनी कार करता उपमुक मंत्री के सामने चुलाओ लर रहा है और उसका नतीजा देखिए कि उपमुक मंत्री साहब साल भर अपने दोस्तों को सूगर फैक्टरी बाटते रहते थे और अभी जब चुनाव आया है तो मतदाताओं को मिठाई का डबा बाट रहे हैं कमाल बात है अपने दोस्तों को बाट रहे हैं पोर्ट अपने दोस्तों को बाट रहे हैं एयर पोर्ट अपने दोस्तों को दे रहे हैं कोईले की ख़दान अपने दोस्तों को दे रहे हैं बिजली की फैक्टरी अपने दोस्त को दे रहे हैं सुगर्फ की फैक्टरी और हम को दे रहे हैं मिठाई का डबा क्या कमाल बात है क्या कमाल बात है उनको क्या लगता है उनको लगता है कि मिठाई का डबा दे करके नागपुर के जो स्वाभी मानी लोग हैं उनका इमान खरीद लेंगे उनको क्या लगता है कि जो दौलत वो पानी की तरफ बहा रहे हैं उस पानी की दौलत से वो लोगों के आँखों का पानी सुखा देंगे उनको क्या लगता है कि धनबल के सामने वो जनबल को हडा देंगे मैं कहता हूँ हे नागपुर के मतदाताओं आपके सामने ये चुनाउती है धनबल का मुकावला आपको जनबल से करना पड़ेगा और इतिहास बनाने का मौका है लोगसभा चुनाओं के दौरान जब खासदार का चुनाओं हो रहा था दिन भर टीवी पर अमेठी की चर्चा हो रही थी कई बार जब किसी को यह घमंड हो जाए कई बार सत्ता को जब किसी बात का एहंकार हो जाए तब उसको आख दिखाना बहुत जरूरी होता है कई बार अगर किसी नेता को यह लगने लगे कि वो नेता अपनी बदोलत है तो जनता को उसकी अवकाद दिखाना बहुत जरूरी हो जाता है इसलिए हे जनता, हे मतदाता, हमारे सामने ये जिम्मेवारी है डक्टर बाबा साव भीमरा अम्बेद कर ने एक संबिधान लिखा और उस संबिधान की ताकत क्या है? उस संबिधान की ताकत ये है कि S.P. का वोट भी एक, क्या मेडम गलत बोल रहे हैं असिपाही का वोट भी एक, मुखमंत्री का वोट भी एक, और चपरासी का वोट भी एक महिला का वोट भी एक, और पुरुस का वोट भी एक, महल में रहने वाले का भी वोट एक और जोपड़ी में रहने वाले का भी वोट एक होता है यह संबिधान की ताकत होती है और इस संबिधान की ताकत को कुछ लोग जो सत्ता में बैठे हुए हैं वो नजर अंदाज कर देना चाहते हैं उनको लगता है चंदा दो धंदा लो इस स्कीम के तहद वो अपना सूटके देश भड़ करके लोगों का इमान खड़िद लेंगे साहब आप आमदार खड़िद सकते हैं आप खासदार खड़िद सकते हैं लेकिन आप इस देश के नागरिक को नहीं खड़िद सकते हैं आप महारास्ट नहीं खड़िद सकते हैं इसलिए मैं आप सबसे यह आग्रह कर यह जो बदलाव की उमीद है उस बदलाव की उमीद की दीपक को उसकी रौशनी को आगे बढ़ाने के लिए जरूरी है कि आज हमारे वक्त में जो साजिस की जा रही है उसको भी जड़ा गौर से समझा जाए अभी कुछ दिन पहले में भाशन सुन रहा था डिप्टी सियम सहाब का डिप्टी सियम सहाब ने कहा कि ये धर्म युद्ध है ठीक बात है लोग तंत्र को बचाना भी इस देश का नागरिक होने के चलते हमारा धर्म है जिस लोग तंत्र के चलते जिस समिधान के चलते आज मैं यहां खड़ा होकर के भाशन दे रहा हूँ उसकी रक्षा करना हमारा धर्म है, अगर ये धर्म युद्ध है, और धर्म को बचाने का सवाल है, जो भी नेता आपके सामने धर्म बचाने का भाशन देता है, उससे बस एक बात पूछना है, एक्स्क्यूज मी सर, आप धर्म बचाना चाहते हैं, एक मिनिट आपका चाहिए, बस ये बता दीजिये, कि धर्म बचाने की इस लड़ाई में, आपका बेटा बेटी भी हमारे साथ चलेगा ना, समझे बात को, कि ऐसा तो नहीं होगा, कि धर्म बचाने की जिम्मेवारी हमारी, और ऑक्सपोर्ट केंबिरिज में पढ़ने की जिम्मेवारी आपके बाल बच्चों की, अगर धर्म बचाना है, तो सब मिल करके बचाएंगे, ऐसा तो नहीं होगा ना, कि हम लोग धर्म बचाएंगे, और पात मैंने भाजपा के एक दोस्त को कहा हमने कहा कि दोस्त धरम बचाना है तो चलो निताओं के बच्चे भी धरम बचाएंगे तो भाजपा का वो जो हमारा दोस्त था वो बोला लेकिन योगी जी और मोदी जी को बेटा बेटी नहीं है हमने का भतीजा है ना बेटा बेटी नहीं अब हतीजा है ना जैसा चलेगा न हमारे साथ धरम बचाने के लिए हुस्यारी कर रहे हो सर हुस्यारी अब हम समझने लगे हैं हुस्यारी हम इसलिए समझने लगे हैं कि डॉक्टर बाबा साब भीम राम बेदकर ने कहा और्गनाइज एजुकेट, और्गनाइज एजिटेट, संगठित हो, सिक्षित हो, संघर्स करो हमने आपका नमक खाया है, आपके टेक्स के पैसे से हमने पढ़ाई की है आँख फोर करके हमने पिएच दी की है, तो अब हमको ये सियासत समझ में आती है ये खेल समझ में आता है, ये खेल समझ में आता है कि उनका बेटा BCCI में IPL में टीम बना रहा है और हमको कहता है कि Dream 11 पर टीम बनाईए, बताईए, किरिकेटर बनाने का सपना दिखा करके जुवारी बनाना शुरू कर दिया है अब हमको समझ में आने लगा है कि इस देश के अंदर चल क्या रहा है चल ये रहा है कि बहुत आसानी से हम भावुक लोग हैं, हम भारत के लोग हैं हमारी दिल में भावनाएं होती हैं हमारी भावनाओं को भरका करके, हमारी भावनाओं का गलत इस्तेमाल करके हमसे हमारा हक और अधिकार छीना जाता है हमारे बच्चों का भविस्ष खत्म करके अपने बच्चों का भविस्ष बनाया जाता है इसलिए मैं आपसे कुछ मोटा मोटा सवाल पूछता हूँ कहते हैं कि देश की अर्थ विवस्था दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था बन गई है बजाईए ताली खुशी की बात है लेकिन जरा प्रस्ण कीजिएगा कि देश की दुनिया की अर्थ विवस्था है तीसरी सबसे बड़ी तो वो 80 करोर लोग कौन हैं जो 5 किलो अनाज लेने के लिए लाइनों में लगे हुए है समझे बात को अगर तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था बन गई है तो ये 80 करोर गरीब लोग कौन हैं जिसके बारे में सरकार अपना सीना खुदी फुला रही है इसका मतलब देश वासियों का विकास नहीं हो रहा है इसका मतलब देश के लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है इसका मतलब देश के नाम पर अपने दोस्त की तिजोरी भरी जा रही है मुझे बिजनेस से कोई दिक्कत नहीं है खुब बिजनेस कीजिए दिन दोगुना रात चोगुना बिजनेस कीजिए लेकिन इस सवाल का जवाब दीजिए कि जितना नागरी किस देश का अरब पती है उतना ही नागरी किस देश का वो इनसान है जो आज भी नाली में उतर करके हमारा कच्रा साफ करता है हमारी गंदगी साफ करता है और परधान मंत्री कहते हैं कि यह आध्यात्मिक सुख है चलियन हम भी तो आपके साथ मिल करके यह आध्यात्मिक सुख लेना चाहते हैं अब मंदिर जाने का क्या है हम और परधान मंत्री जो दोनों मिल करके नाली में उतरेंगे कच्रा निकालें और पाध्यात्मिक सुख लेंगे क्या बात करते हैं सर दुनिया चांद पे चली गई और अभी तक आप जो है नाली के गैस से चाय बना रहे हैं या कमाल करते हैं मैं आप से कहता हूं यह साजिस हम लोगों को समझना परेगा हमको समझना परेगा कि क्यों कॉंग्रेस को बार बाण मज़नाम किया गया कि मैं ज़्यादा इतिहास में नहीं जा त Tibar लावा नहरू महात्मा गांधी डॉक्टर बाबा सहाव अमबेदकर के जवाने में नहीं जा रहा हूं मैं दस साल पहले की बात एप आपको याद दिला रहा हूं बताइए दस साल पहले लपीजी का सेलेंडर कितने में मिलता था चार सो अब कितने का मिल रहा है अब कितने का मिल रहा था अब कितने का मिल रहा है तो महंगाई बढ़ी है कि घटी है महंगाई बढ़ गई बेरोजगारी बढ़ गई 45 साल में देश के इतिहास में आज तक इतनी बेरोजगारी नहीं थी एक बार भी भाजपा के किसी भी मंत्री या नेता के मुह से रोजगार की बात नहीं निकलती है अपना बच्चा ओक्सपोर्ड में पर रहा है केम्ब्रीज में पर रहा है इंस्टाग्राम पे बहुत बढ़िया रील बना रहा है तो हमारे बच्चों को रोजगार मिले नहीं मिले उनको क्या फरक पड़ता है इसलिए आज हमारे सामने अपना आत्म सम्मान बचाने का सवाल है अपना रोजी रोटी कपरा मकान बचाने का सवाल है और जब आप 20 तारीक को वोट देने के लिए जाएं तो यह बात अपने दिमाग में रख करके जाएं एक बार में परधान मंत्री का भाशन सुन रहा था परधान मंत्री जी ने कहा कि वोट देने के लिए जाएगा तो LPG सेलेंडर को पाउँ छू करके जाएगा लोगों को बेबकू बनाने का देखिए कितना समार्ट तरीका है कह रहे हैं कि जितना रिचार्ज कीजिएगा उतनी ही बिजली जलेगी सही बात है तो आपको तो हमने रिचार्ज नहीं किया था कि आप 5 साल के लिए सरकार बनाएंगे लेकिन आप जो है विदायक खरीद बेच करके अपना सरकार बना लिए और अपना सरकार बना करके हमारा बिजली बिल बढ़ा दिये हमारा दवाई का दाम बढ़ा दिये हमारा दाल तेल का दाम बढ़ा दिये और किसान जो हैं वो जो पैदा कर रहे हैं उनको उनका वो चित दाम नहीं दे रहे हैं जो धान तीन हजार रुपे परती कुइंटल मिलता था इस बार जो है बाइस सो रुपे परती कुइंटल भिका है जो सोयाबीन 4,000 रुपे परती कुइंटल भिक रहा था इस बार 27,000 रुपे परती कुइंटल भिका है तो किसान को उनके फसल का दाम नहीं मिलेगा इस देश के नौजवानों को काम नहीं मिलेगा महिलाओं को आतम सम्मान नहीं मिलेगा आप मुझे बताइए कितने शर्म की बात है जिस महराश्त की धर्ती से ये नारा निकला मुल्गी सिखली प्रगती जाली यहीं कहते हैं न मुल्गी सिखली प्रगती जाली रोज अखवार उठा करके देख लीजिए कोई ऐसा दिन नहीं है जब महराश्त की किसी बहु बेटी के साथ किसे ना किसी इलाके में कोई अत्याचार नहीं हो रहा हो कोई अपराद नहीं हो रहा हो जगन बलातकार की घटनाएं हुई है यह सब सवाल आज हमारे सामने है इसलिए मैं आप लोगों को सिखाने की आउकात नहीं है हमारी आपको बताने की आउकात नहीं है हमारी लेकिन जिस हिम्मत से हम लोग संघर्स कर रहे हैं और इस देश को बहतर बनाने का जो हमारा सपना है हम उसमें आपका आसिरवाद चाहते हैं हम चाहते हैं कि आप पीठो करके ताली बजा करके हमारा होसला बुलंद कीजिए हमने इनकी जेलों को देख लिया है हम इनके सामने जुकने वाले नहीं है अपने आत्म सम्मान के लिए हम संघर्स करेंगे यह लड़ाई जारी रखेंगे और हमारी लड़ाई अन्याई के खिल करेंगे तब तक देश आगे नहीं बढ़ेगा इसलिए जो महाविकास अघारी की गारेंटी है उस गारेंटी में हम महलाओं के खाते में 3,000 रुपया पहुंचाने की बात कर रहे हैं उस गारेंटी में हम उनके लिए फ्री बस सेवा की बात कर रहे हैं और जो नौजमान है तमाम रिक्त पदों को भरेंगे और रिक्त पदों को भरने के बाद भी जो नौजमान बेरोजगार रह जाएंगे उनको 4,000 रुपया बेरोजगारी भत्ता देंगे यह संकल्प लेकर के हम आपके बीच में आए हैं और हम चाहते हैं कि एक बहतर समाज बने इसके लिए डे को निता गाली दे रहा था वनी में भाजपा के निता जो है वो वो जिस समाज को गाली दे रहे थे कुटा कह रहे थे और पधान मंतरी जब हम कहते हैं कि गिंती कीजिए हम क्यों गिंती करना चाहते हैं मेरी माताइं बैठी हुए आप बताईए घर में अगर चार लोग है तो चार लोग कही खाना बनाते हैं ना दो लोग अगर रिष्टेदार के पास चला गया है तो फिर दो लोगों का खाना बनाते हैं देश में अगर हमको कोई नीती बनानी है देश में अगर हमको कोई न्याय का सिध्यान्त लागू करना है तो उसके लिए गिंती करना परेगा कि नहीं करना परेगा देश में लोगों की क्या हालत है उसको जानने में क्या दिक्कत है लेकिन ये गिंती नहीं होने देना चाहते हैं ये गिंती इसलिए नहीं होने देना चाहते हैं ताकि देश को पता ना चल जाए कि देश की संपता पे वो मुठी भर लोग कौन है जो ना माईक बार बार गिर रहा था ना क्यों गिर रहा था यह माईक बार बार इसलिए गिर रहा था क्योंकि इसमें बैलेंस नहीं था समाज में अगर अमीर अमीड होगा गरीब गरीब होगा एक तरफ लोग जो है अर्बो खडबो रुप्या उनके खाते में होगा और दूसरी तरफ मिनिमम बाइलेंस नहीं रखने के चलते जिनका बाइलेंस लगातार सेविंग एकाउंट में घट जाएगा इससे देश की तरक्की नहीं हो सकती है अगर हम देश की तरक्की चाहते हैं तो हमको देश वास्यों की तरक्की करनी परेगी और देश वास्यों की तरक्की का रास्ता ये है कि सिर्फ मुठी भर लोगों का अभिकास नहीं पूरे समाज का अभिकास हमको करना परेगा सभी समाज का अभिकास हमको करना परेगा इस ता इतिहास कि पूरे देश में इसकी चर्चा हो कि एक तरफ धनबल था भरस्टाचारियों लुटेरों और गद्दारों की ताकत थी दूसरी तरफ आम जनता थी आम महलाएं थे आम नाम नौजवान थे बुजुर्ग थे बच्चे थे जिनके पास जो है जिनकी ताकत प्रफ में आप लोगों से करता हूं क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी ने एक जमीनी कारिकरता को जो लोगों का नेता है जो लोगों के बीच में रहता है लोगों के सवाल को मुखरता से उठाता है बुलंदी से उठाता है और आज आप जानते हैं इस दोर में इमांदारी के लिए ख बिजनेस है उसको नुक्सान उठाना पड़ता है उनके घरवालों को प्रतारित किया जाता है इस दौर में भी अगर अन्याय के खिलाब कोई न्याय का जंडा उठ करके खड़ा हुआ है तो मैं उम्मीद करता हूँ कि नागपुर के लोग उनको अपना समर्थन देंगे और इस बार नागपुर में परिवर्तन होगा और इतिहास बनेगा इन्हीं सब्दों के साथ मुझे पूरा उम्मीद है कि आप दिख्षा भूमी के लोग हैं आप इतिहास जरूर बनाएंगे मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत जिन्दाबाद जे हिंद जे महराश्टरा